दिल्ली के श्रीनिवासपुरी में एक गैस सिलेंडर लीक करने की वजह से आग लगी, जिसमें करीब 21 लोग जो हैं वो घायल हो गए। बताया ये जा रहा है कि खाना बनाते वक्त गैस सिलेंडर लीक करने लगा, जिसकी वजह से उसमें आग लगी और उसके बाद सिलेंडर ब्लास्ट हो गया। इस हादसे में करीब 21 लोग घायल हुए हैं, जिसमें से बताया ये जा रहा है कि चार लोगों की हालत काफ़ी गंभीर बनी हुई है। बताया ये जा रहा है कि रविवार शाम करीब सात बजे के आसपास एक झुग्गी में खाना बनाया जा रहा था, उसी वक्त ये आग लगी, जिसकी वजह से ये हादसा हुआ। फिलहाल शुरुआती जांच के बाद बताया ये जा रहा है कि गैस सिलेंडर लीक करने की वजह से ही ये हादसा हुआ। मौके पर फायर ब्रिगेड की करीब चार गाड़ियां पहुंची, जिन्होंने इस आग पर काबू पा लिया। फिलहाल घायलों का इलाज जो है वो सफदरजंग अस्पताल में चल रहा है और पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है। लेकिन शुरुआती जांच के बाद पुलिस का यही कहना है कि गैस सिलेंडर लीक करने की वजह से ही ये हादसा हुआ।